नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों एक बड़ा सवाल ये उठता है कि भारतीय लड़ाकू विमान यानी कि तेजस F16 या Sukhoi 30 के बजाय Rafale के आसपास क्यों डिजाइन किया गया है? इस बात में कितनी सच्चाई है और क्यों इसे लेकर हमेशा एक असमंजस्य की स्थिति बनी रहती है? दरअसल सबको मालूम है कि भारत का तेजस लड़ाकू विमान 4.5 पीढ़ी का विमान है और ऐसे में ये कहना गलत है कि तेजस विमान को Rafale के इनपुट्स के आधार पर तैयार किया गया है। Rafale भी 4.5 जनरेशन वाला ओमनी रोल फाइटर जेट है, जिसका विकास तेजस फाइटर जेट के बाद किया गया है और ऐसे में तेजस विमान को Rafale पर आधारित बताना सरासर नाइंसाफी होगा। हालांकि तेजस विमान को कंपेयर किया जाता है, यानी कि तुलना की जाती है छोटे मिराज फाइटर जेट से, जो कि इस दावे के काफ़ी कुछ सच्चाई के करीब भी पहुंचता है। आखिर तेजस विमान मिराज की तरह दिखाई देता है, इसके पीछे का कारण आपको जानना और समझना ज़रूरी है। वास्तव में भारत ने 50 से अधिक डेसॉल्ट मिराज 2000 लड़ाकू विमान खरीदे थे, जिन्हें कि भारतीय वायुसेना के हिसाब से अनुकूलित किया गया था और भारतीय वायुसेना मिराज से काफ़ी खुश भी थी। इंडियन एयरफोर्स ने मिराज का मुकाबला 1999 में पाकिस्तान के साथ कारगिल संघर्ष में हुआ। मिराज ने कठिन स्थानों पर सटीक हमले किए और एक बेहतर परिणाम प्राप्त किए। ये हमले काफ़ी ऊंचाई पर किए गए थे और भारतीय वायुसेना के भीतर इस तरीके के हमलों के लिए कोई ऑपरेशन प्रोसीजर्स नहीं थे और मिराज को बेहतर तरीके से भारतीय वायुसेना के जो पायलट्स हैं उन्होंने किया और इसीलिए भारतीय वायुसेना के जो पायलट्स हैं वो पाकिस्तान की इस चुनौती के लिए तैयार थे और मिराज प्लेटफॉर्म के लिए कई नई लड़ाकू क्षमताएं उन्होंने देखी जो पहले पता ही नहीं थी। दरअसल भारतीय वायुसेना अधिक संख्या में मिराज विमान चाहती थी और उस दौरान फ्रांस ने पूरी मिराज लाइन को भारत में ट्रांसफर करने की पेशकश भी की। हालांकि उस समय सत्ता में बैठी सरकार ने इस प्रस्ताव पर कभी ध्यान दिया ही नहीं, इसलिए फ्रांस को ये लाइन बंद इसलिए करनी पड़ी क्योंकि वे Rafale का उत्पादन कर रहे थे और भारत 50 या 50 से थोड़े बहुत अधिक मिराज के साथ फंस गया और इसी वजह से भारत को चौथी पीढ़ी के नए प्लेटफॉर्म्स की सख्त जरूरत महसूस हो गई थी और तेजस उस कमी का भारत का घरेलू जवाब था। मिराज और तेजस विमान के बीच निश्चित रूप से समानताएं हैं, लेकिन ये बात भी अज्ञात है कि भारत ने जानबूझकर मिराज के तत्वों की नकल की है। दरअसल दोस्तों एविएशन सर्कल में ये जाना जाता है कि फॉर्म फंक्शन का अनुसरण करता है, यानी कि फॉर्म्स फॉलो फंक्शंस। इसीलिए मिराज के साथ भारत के अनुभव और घरेलू प्लेटफॉर्म में समान क्षमताओं की जो भारतीय वायुसेना की इच्छा थी, उन्हीं क्षमताओं को प्राप्त करने के लिए इसी तरीके का डिजाइन बनाने के लिए भारत प्रेरित हुआ होगा। इसीलिए मिराज काफी हद तक भारतीय वायुसेना के तेजस लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट की तरह दिखाई देता है। ऐसा दोस्तों केवल भारत के साथ ही नहीं है, कई ऐसे लड़ाकू विमान हैं दुनिया भर में जो इसी सिद्धांत का पालन भी करते हैं। इसीलिए आपने Rafale देखा होगा, वो यूरोफाइटर टाइफून की तरह दिखाई देता है और F-15 S U सत्ताईस की तरह दिखता है।
तेजस अब अपने स्क्वाड्रन्स में एंटर कर रहा है। भारतीय वायुसेना ने सबसे पहले 40 तेजस विमानों का ऑर्डर दिया था, जो कि अब पूरे होने वाले हैं। इसके अलावा तिरासी उन्नत तेजस एम के वन ए संस्करण भी भारतीय वायुसेना को आने वाले कुछ वर्षों में मिलने लगेंगे। तेजस वर्तमान में सर्विस फाइटर में सबसे छोटा सुपरसोनिक विमान है। तेजस का मतलब मिग इक्कीस, मिग सत्ताईस और जागुआर बेड़े को बदलना है, जो कि जल्द ही रिटायर होने वाले हैं। और इन रिटायर्ड प्लेटफॉर्मों की जो भूमिका है उसे निभाने में एलसीए तेजस एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। यही नहीं दोस्तों, इसके अलावा भारतीय पायलट्स भी विमान के उड़ान गुणों को पसंद करते हैं और तेजस विमान ने युद्ध अभ्यास के दौरान एक दिन में कम से कम छह लड़ाकू उड़ानें भरकर अपनी क्षमता का प्रदर्शन किया। ये गुण विमान को पायलट और ग्राउंड क्रू दोनों के लिए पसंद किया जाता है और जो अकाउंटेंट होता है वो इसके प्रति घंटे की जो उचित लागत आती है उसे भी पसंद करता है। भारतीय वायुसेना को दरअसल डेल्टा विंग वाले विमान काफी पसंद भी हैं और ऐसे ही मिराज और Rafale भी डेल्टा विंग वाले हैं, लेकिन Rafale के पास कैनार्ड्स हैं, इसीलिए ये पूरी तरीके से डेल्टा विंग विमान नहीं है। जो लोग तेजस फाइटर जेट के डिजाइन की तुलना Rafale से करते हैं उन्हें इस बात का पता होना जरूरी है कि तेजस पहले से ही दो दशकों से बोर्ड पर रहा, इसीलिए ये Rafale से किसी भी तरीके से प्रेरित नहीं है। यही नहीं दोस्तों, ये भी कहा जाता है कि तेजस को डिजाइन करने के लिए डेसॉल्ट ने मदद भी की थी। साथ ही वर्तमान में जीटीएक्स इंजन को बंद कर दिया गया है और उसकी जगह स्कीमा लगाया जा रहा है, जो कि Rafale विमान को पावर देता है। ये नहीं दोस्तों, भारत का जो तेजस का अगला संस्करण होगा तेजस एम के टू, वो F16 ब्लॉक सिक्सटी से बेहतर होगा। इसके अलावा चीन और पाकिस्तान के फाइटर जेट से भी बेहतर होने वाला है, जिसमें कि चाइना का जे ट्वेंटी स्टेल्थ फाइटर भी शामिल है। लेकिन दोस्तों अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह भी आती है कि हालांकि दोस्तों एक भारतीय के रूप में हमें अपने देश की बड़ाई करना पसंद है, लेकिन दोस्तों चौथी पीढ़ी के लड़ाकू फाइटर जेट्स की तुलना अगर हम पांचवी पीढ़ी के स्टेल्थ फाइटर जेट से करते हैं तो ये अनावश्यक होगा। कहने के लिए हमारा तेजस एम के वन की क्षमताओं पर संदेह नहीं है, लेकिन चाइना के पास कई ऐसे सक्षम लड़ाकू विमान हैं जो तेजस के साथ एक बड़ी लड़ाई लड़ सकते हैं। इसलिए दोस्तों गर्व करना अच्छा है, लेकिन ये महत्वपूर्ण हो जाता है कि आपको अपने विरोधियों की क्षमताओं को कम नहीं आंकना चाहिए। भारत ने दोस्तों अपने तेजस विमान पे काफी काम भी किया है। तेजस में एवियोनिक्स या रडार या फिर अन्य इंस्ट्रूमेंट जो पैनल है उसे भारत ने स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित किया है। इसलिए भारतीय वायुसेना के किसी भी अन्य डेल्टा विंग लड़ाकू विमानों के साथ दूसरे देश के डेल्टा विंग लड़ाकू विमानों की समानता नहीं है। तो दोस्तों आपने जाना कि भारत का तेजस जो एयरक्राफ्ट है उसे क्यों भारतीय वायुसेना के द्वारा पसंद किया गया है और ये Rafale से बिल्कुल अलग है, लेकिन मिराज का थोड़ा बहुत डिजाइन मैच करता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एविएशन सर्कल यानी कि जिसमें कि फॉर्म फॉलोज फंक्शन होता है, यानी कि फॉर्म फंक्शन का अनुसरण करता है, और दुनिया भर में कई ऐसे फाइटर जेट्स हैं जो कहीं ना कहीं समांतर रूप से एक जैसे दिखाई देते हैं। आपको क्या लगता है इस पूरे सिनेरियो के बारे में, मुझे comment सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। मिलता हूं नई जानकारी के साथ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।